आज reena ki duniya recipes में बन रहा है बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। इस रेसिपी को आप कभी भी बना सकते हैं, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसको बना के दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने ले लिया है मिक्सर जार। इसमें डालेंगे डेढ़ कप रवा यानी सूजी, मोटी वाली या बारीक वाली कोई भी सूजी चलेगा। तो इसको डाल देंगे मिक्सर जार में, आधा कप और डाल देंगे। साथ ही में डालेंगे बटर मिल्क यानी छाछ। अगर आपके पास छाछ नहीं हो तो इसके जगह पे आप दही लीजिएगा। और जितना सूजी लिया है उतना ही छाछ या दही लेना है। तो पहले एक गिलास छाछ को डाल देंगे, बाकी के आधे गिलास को बाद में ऐड करेंगे ज़रूरत पड़ने पे। और इसको ढक्कन लगा के पल्स मोड पे दो से तीन बार मिक्सर को चला लेना है। तो यहाँ पे हमने दो से तीन बार मिक्सर को चला लिया है। दूसरे बॉल में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इसको दूसरे बॉल में ले लिया है। इसको ढक के पंद्रह से सत्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और आप देख सकते हैं पंद्रह से सत्रह मिनट के बाद सूजी अच्छे से फूल गया है, बैटर भी थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो बाकी का आधा गिलास बचा हुआ छाछ भी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इस, इसमें डालेंगे एक कद्दूकस किया हुआ गाजर, एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। आप अपने पसंद का यहाँ पे कोई भी सब्जी ले सकते हैं, पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, मटर, कौन जो भी सब्जी हो आप इसमें डाल दीजिएगा। साथ ही में डालेंगे बारीक कटा हुआ ढेर सारा धनिया की पत्ती, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच इनो फूड सॉल्ट ताकि एकदम फ्लफी बने। आप इनो फूड सॉल्ट की जगह पे बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि एक्टिव हो जाए। मिक्स कर लेंगे। तो बैटर हमारा तैयार है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस पे रख दिया है पैन, इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। और तेल डालने के बाद दो करछी भर के हमने यहाँ पे बैटर को डाल दिया है। आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा किसी भी साइज का बना सकते हैं। और करछी की मदद से इस तरह से इसको फैला देना है। तो इसको फैला दिया है। लो फ्लेम करके इसको ढक के दो से ढाई मिनट के लिए छोड़ देंगे। और दो से ढाई मिनट के बाद इसको हल्के हाथों से पलट देंगे। बहुत ही आसानी से ये पलट जाता है। और थोड़ा सा साइड में से तेल डाल देंगे ताकि ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बने। और वापस से इसको ढक के एक से डेढ़ मिनट के लिए होने देंगे दूसरे साइड से भी। और एक से डेढ़ मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है।
और आप इसको लोहे के तवे पे भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो लोहे के तवे पे भी थोड़ा सा तेल डाल दिया है, बैटर को डाल देंगे और करची की मदद से फैला देंगे और ढक के दो से ढाई मिनट के लिए इसको भी होने देंगे और दूसरे साइड से भी एक से डेढ़ मिनट के लिए होने देंगे। तो चलिए हमारा गर्मा गर्म नाश्ता तैयार है, तो सर्व कर देते हैं। तो यहाँ पे गर्मा गर्म नाश्ते को हमने नारियल की चटनी के साथ सर्व की है। आप अपने पसंद की कोई भी चटनी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी भी है साथ में। आशा करती हूँ कि आज की ये सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा।